Welcome back again dear students, मैं हूं अभिनंदन कुमार आज़ाद और आप लोगों का मेरे channel A S K Azad mechanical engineering पे। दोस्तों हम लोग वेल्डिंग का लेसन्स देख रहे हैं और इसमें हम लोगों ने गैस वेल्डिंग देखा है पिछले लेसन में, गैस कटिंग देखा है पिछले लेसन में, और इस लेसन में हम लोग एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक लेके आए हैं, वह है thermit welding. Thermit welding को हम लोग समझते हैं, thermit welding से क्यों इतने क्वेश्चंस आते हैं और इसमें बहुत ज़्यादा पढ़ना भी नहीं है, ठीक है। और पर क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आता है कि thermit welding क्या है, कहाँ पे यूज होता है, तो इसको हम लोग देख लेते हैं इसमें क्या होता है। Thermit welding हो सकता है आपने देखा भी होगा, मैंने तो सारे वेल्डिंग लगभग वेल्डिंग टेक्निक वाला लगभग मैंने विजिट कर रखे हैं, अच्छे से देख रखा है, उसको बहुत ही क्लोजली ऑब्जर्व कर रखा है, इसलिए मैंने इस पर लेसन्स भी लाया हूँ आप लोगों के लिए। एग्जाम आपका आर आर बी जे ई का नज़दीक आ गया है, उसमें प्रोडक्शन काफ़ी ज़्यादा पूछने वाला है वो लोग, काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन आने वाला है और वेल्डिंग से इसमें बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आएंगे, तो इसको ज़रूर फॉलो करें, इस कोर्स को ज़रूर लें। अभी आपके पास समय है और खाते पीते कभी भी वीडियो देखना तो कोई भाई आप लोग पढ़ तो चुके ही होगे, एग्जाम आ गया है तो ऑब्वियस सी बात है एक बार नहीं एक बार पढ़े हुए होगे, रिवीजन यहाँ पे हो जाएगा। जितने भी टर्म्स हैं, जितने भी पूछने वाले संभावना है, सब चीज़ मेंशन है यहाँ पे, ठीक है। तो बस ईयरफोन लगाइए कान में, वीडियो को आप सुनिए, जहाँ पे स्किप करना हो स्किप कर सकते हैं आप, जहाँ पे आपको फॉरवर्ड आगे बढ़ाना हो बढ़ा सकते हैं और स्पीड भी बढ़ा सकते हैं। यदि लगता है कि आपको और फास्टली सब चीज़ें सुनी हुई है, सब चीज़ जानते हैं, तो इसको आप आप स्पीड भी वीडियो का इंक्रीज कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं thermit welding. Thermit welding में क्या है भाई? Heating and coagulation is by super heated molten metal obtained from a chemical reaction between a metal oxide and metallic reducing agent. देखो मैं कब दिखा था, मैंने टेंथ में था या टेंथ से भी नीचे था, तब मेरे यहाँ रेलवे जब ट्रैक बन रहा था तब मैंने इस बिल्डिंग को देखा था। उस वक्त मैं नहीं मैं नहीं जानता था कि कौन सी बिल्डिंग टेक्निक है, पर बाद में मुझे क्लियर हुआ कि ये सबसे पहले मैंने देखा है वहाँ पे, ठीक है। तो जो रेलवे ट्रैक अगर आपने देखा होगा बनते हुए, तो रेलवे ट्रैक में क्या रहता है, कहीं कहीं पे तो आपको गैपिंग रहती है, और जानते भी हो कि रेलवे ट्रैक में गैपिंग क्यों छोड़ी जाती है, क्योंकि वो थर्मल एक्सपेंशन होता है, इसके लिए गैपिंग छोड़ी जाती है। पर हर जगह गैपिंग नहीं रहता है, वो कहीं जगह पे बहुत दूर दूर जाके वो गैपिंग छोड़ते हैं, तो कहीं जगह पे वो बिल्ड भी करते हैं उन चीज़ों को, ठीक है। जैसे कि ऐसे ऐसे गैपिंग उन्होंने छोड़ दिया तो यहाँ पे वो बिल्ड करेंगे। यहाँ पे जो बिल्डिंग वो करते हैं वो thermit welding होता है। Thermit welding में वो करते क्या है, उनके पास कुछ इक्विपमेंट था जिसमें उन्होंने कुछ कुछ केमिकल्स डाला, ठीक है, और केमिकल्स ने रिएक्शन किया और इस रिएक्शन के बाद देखा है कि उन्होंने यहाँ पे बल्ब खोला और सब के सब जाके यहाँ पे गिर गया। वो चारों तरफ से वो ब्लॉक रखते हैं ताकि इसी में गिरे, ठीक है, और वो उसमें जाके तुरंत को तुरंत वो सॉलिडिफाई हो जाता है, तुरंत वेल्डिंग हो जाता है। तो ये जब तक देखोगे नहीं चीज़ों को तब तक समझना समझाना बहुत मुश्किल है। तो मैं तो कुछ टर्म्स जब बता दे रहा हूँ जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, जो ये टर्म्स उसी अनुसार बनाए गए हैं जो बहुत ज़्यादा पूछा जाता है ना, उसी टर्म्स को मैंने यहाँ पे बस क्या किया, अरेंज किया है, उसी चीज़ों को ढूंढ ढूंढ के निकाल निकाल के मैंने ला दिया है कि ई एस सी ने क्या क्या पूछा है, गेट ने क्या क्या पूछा है, आर आर बी ने क्या पूछा है, एस एस सी ने क्या पूछा है, ये सब चीज़ें जो और भी डी आर डी ओ है, बार्क है, बार्क जनरली है, इसरो है, ये सब कहाँ से क्वेश्चन पूछते हैं, उन क्वेश्चंस को जो बार बार रिपीट होता है उन सब चीज़ों को ही मैंने यहाँ पे डाला है, ठीक है। ऐसा नहीं कि मैंने कोई बुक उठाया है और छाप दिया है और बस हो गया, वीडियो बन गया, नहीं। मेरे वीडियोज का ये तरीका नहीं है। मेरे वीडियोज का तरीका है एकदम to the point, exam point of view से। सिर्फ व्यूज बढ़ाने के लिए बड़े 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 लेंथी क्वेश्चंस ना बनाते जाओ। मैं पूरा सिलेबस लेता हूँ, पूरा चीज़ों को ख़त्म करता हूँ, बशर्ते कि थोड़ा सा आप सपोर्ट कीजिए, क्योंकि देखने वाले लोग होने चाहिए, ठीक है। मैंने इतने अच्छे से इतनी मेहनत करके वीडियोज बनाया है तो उसको देखने वाला ही कोई नहीं होगा। तो जब तक दान नहीं करो, दान सही इंसानों को नहीं पहुँचेगा, तब तक दान करने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो समझिए इसमें कि बहुत जल्दी सॉलिडिफाई हो जाता है, क्योंकि मैंने कहा तुरंत सॉलिडिफाई हो गया, तुरंत वो अगली जगह बिल्डिंग करने चले गए, ठीक है। तो वहाँ पे थोड़ा सा केमिकल्स गिरा और केमिकल्स ने जाके सॉलिडिफाई हो गया। तो ये तो मैंने देखा था, होता क्या है वो अब हम लोग देखते हैं, ठीक है। अभी तक हम लोगों को क्या क्या पता चल गया, हम लोगों को पता चल गया कि कुछ ना कुछ केमिकल्स जरूर आता है और केमिकल्स रिएक्शन होते हैं जिससे वो बहुत ज़्यादा मोल्टन मेटल बन जाता है, यानी कि बहुत ज़्यादा गर्मी आ जाती है, बहुत ज़्यादा हीट हो जाता है और हीट के कारण वो लिक्विड फॉर्म में मेटल्स हो जाते हैं, यानी कि जो भी यहाँ पे केमिकल्स हैं उसमें कुछ ना कुछ मेटल रह, रहते होंगे और वो लिक्विफाइड हो जाता है रिएक्शन से, ठीक है। और वही मेटल यहाँ पे गिरता है, वो सॉलिडिफाई हो जाता है और एक वेल्डिंग जॉइंट हो जाता है, परमानेंट जॉइंट हो जाता है, ठीक है। अब वो क्या रहते हैं केमिकल्स, वहाँ देख लेते हैं। Use mixtures one part aluminium and three part iron, उसमें वन पार्ट एल्यूमिनियम लेते हैं और थ्री पार्ट आयरन लेते हैं, ठीक है। आयरन ऑक्साइड लेते हैं and initiated by a magnesium fuse, जो कि ग्यारह सौ पचास डिग्री सेल्सियस पे होता है, ठीक है। थोड़ा सा गलत लिखा हुआ है, वन पार्ट नहीं है वो, ये कितना है आपको रिएक्शन से दिख ही रहा होगा कि eight part of aluminium and three part of iron oxide and initiated. उसको इनिशिएट करने के लिए जैसे कि आप पढ़े होंगे कैटलिस्ट केमिस्ट्री में जो रिएक्शन को फास्ट करता है, उसके लिए हम मैग्नीशियम फ्यूज का इस्तेमाल करते हैं, जो ग्यारह सौ पचास डिग्री सेल्सियस पे हम रिएक्शन को कराते हैं, ठीक है। और एक आप जैसे कि कोई भी रिएक्शन लिखते हो केमिकल रिएक्शन, तो आप उसकी इस इस जो एरो है, जो केमिकल रिएक्शन के बीच एरो है ये, उस एरो के ऊपर आप लिखते होगे कि इसमें कैटलिस्ट कौन सा यूज हुआ है और कितने टेम्परेचर पर रिएक्शन हुआ है, ठीक है। तो वही है आपका एल्युमिनियम आयरन ऑक्साइड से मिलके देखिए क्या बना रहा है, क्या बना ले रहा है, वो आयरन बना ले रहा हो, A L two O three तो बन के अलग हो ही गया, ठीक है। और आयरन बना ले रहा है, और आयरन बहुत ज़्यादा हीट पे बनता है, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर पे, यानी कि वो आयरन मेल्ट अवस्था में रहता है, वो लिक्विड स्टेट में रहता है, और वो आराम से जाके वहाँ पे गिरता है और वो फिर तुरंत के तुरंत सॉलिडिफाई हो जाता है।
Temperature सत्ताईस fifty degree Celsius produced in thirty seconds, मात्र तीस सेकेंड में इतना ज़्यादा टेम्परेचर वहाँ पे प्रोड्यूस होता है। सत्ताईस सौ पचास डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर प्रोड्यूस होता है। आपको बस देने कितने हैं, ग्यारह सौ पचास डिग्री देने हैं और डबल से ज़्यादा आपको टेम्परेचर वहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। वो कैसे देते थे, वो कुछ वो कुछ रखते रखते थे, बारूद वगैरह रखते थे जिसको वो जला देते थे और इससे क्या हो जाता था, इग्नाइट हो जाता था, ठीक है। तो ये टेम्परेचर वो कहाँ से लाते थे, जनरली बारूद, मैंने जो देखा है वो कोई बारूद वगैरह कुछ रहता है, बारूद में जो रहते हैं ना केमिकल्स, वही सब आर डी एक्स वगैरह रहता है कुछ, और उससे तुरंत इग्नाइट हो जाता है, तुरंत इतना टेम्परेचर लेता है और ये तुरंत कहाँ तक टेम्परेचर पहुँचा देता है, सत्ताईस पचास डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर पहुँचा देता है। Super heated the molten iron which provide both heat and filler metal, ठीक है। उसके बाद runner and riser are provided like casting, इसमें रनर और राइजर भी प्रोवाइड कराते हैं कास्टिंग के जैसा, ठीक है। हर जगह नहीं, अपना अपना thermit welding कहाँ पे कर रहे हैं उसके अनुसार ये डिपेंड करते हैं। Copper, brass and bronze can be welded using a different starting mixture, ठीक है। तो ज़रूरी नहीं है कि मिक्सचर, ये ऑब्वियस सी बात है, ये जो मिक्सचर आप यूज कर रहे हैं ये मिक्सचर कहाँ पे यूज होगा, सिर्फ और सिर्फ आयरन के वेल्डिंग में ही यूज होगा, क्योंकि ये आयरन यहाँ पे बना के दे रहा है, ठीक है। आयरन से कमजोर मटेरियल है, वहाँ पे वेल्डिंग करने के लिए आयरन का थोड़ा ना इस्तेमाल करेंगे, ये मिक्सचर थोड़ा ना इस्तेमाल करेंगे। तो थर्मिट मिक्सचर भी जरूरी नहीं है कि हर एक में यही रिएक्शन होगा और मिक्सचर भी ये होगा। देखिए यहाँ पे ये वाले मिक्सचर ये इस्तेमाल में ला रहे हैं, ठीक है। जब आयरन की आप वेल्डिंग करते हो, जनरली आप आयरन का ही करते हो, तो aluminium F E three O four का मिक्सचर हम यूज में लाते हैं, पर ऐसा जरूरी नहीं है, अलग अलग चीज़ों को वेल्डिंग करने के लिए अलग अलग थर्मिट मिक्सचर का इस्तेमाल में आता है। पर हम लोग उन सब मिक्सचरों को फिर कभी देखेंगे, क्योंकि वो बोल लोग वो सब ज़्यादा पूछे नहीं जाते, पूछा ही नहीं जाता। मैंने देखा होता कहीं पे भी क्वेश्चन तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे आ जाता, तो मैंने कहीं पे क्वेश्चन ऐसा देखा नहीं है, इसलिए यहाँ पे आया भी नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं टेम्परेचर देख चुके हैं हम लोग, रनर राइजर देख चुके हैं, copper, brass and bronze can be welded using a different starting mixture, ठीक है। Used to joint thick sections in remote location. देखो थिक सेक्शन जो आपके थिक है, यानी कि बहुत ही मोटे मोटे सेक्शन को अगर ऐड करना है, उसको ज्वाइंट करना है, परमानेंट ज्वाइंट बनाना है, और वो भी रिमोट लोकेशन पे, जैसे रेलवे ट्रैक को वेल्डिंग करना है, ठीक है, बहुत बड़े बड़े जो वेल्डिंग करना है बहुत थिक सेक्शन को, तो वहाँ पे आप वेल्डिंग करने का आपके पास कोई उपाय है नहीं, ठीक है। जो रेलवे सेक्शन होते हैं बहुत लंबे लंबे मोटे मोटे सेक्शन होते हैं, पूरा में यहाँ पे फिल करना होता है, ठीक है। तो ये वो रॉड से वेल्डिंग नहीं होगा, जो वेल्डिंग रॉड होता है, ठीक है, वो बस चारों तरफ क्या करता है, कर देगा, हल्का हल्का वो टाक देगा हर जगह, ठीक है। वो जॉइंट ऐसे ऐसे करके जाए करके वो वेल्डिंग से वेल्डिंग तुरंत के तुरंत टूट जाएगा। बस उस पर चला, उस पर ट्रेन चला ना कि वो वेल्डिंग अपने आप टूट जाएगा। उसको देखते भी हो कि वेल्डिंग करता होगा तो खुद खुद ही तुरंत के तुरंत उसको तोड़ देता होगा।
कौन जो वेल्डिंग करता है, कभी गलत वेल्डिंग हो जाता है तो वो क्या करते हैं, तुरंत के तो तोड़ देते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर इतनी आसानी से टूट जा रहा है तो वहाँ तो ट्रेन चढ़ना होता है हैवी हैवी, उस पर वो हल्का हल्का टाकने से वो वेल्डिंग नहीं होता है, ठीक है। जो आपको बहुत बड़े बड़े वेल्डिंग करना है, बहुत बड़े बड़े क्रॉस सेक्शन एरिया है उसका, बहुत मोटे मोटे थिक सेक्शन है, तो उसकी वेल्डिंग करने के लिए आपको और भी रिमोट एरिया पे है जहाँ पे बहुत सारी फैसिलिटी नहीं है, बहुत ज़्यादा मशीन आप नहीं ले जा सकते, वहाँ पे thermit welding बहुत ही यूजफुल साबित होता है, ठीक है। तो चलिए इस लेसन में इतना ही रखते हैं। आगे लेसन में हम लोग आगे की चीज़ें देखेंगे, जैसे आगे हम लोगों को देखना है क्या एटॉमिक हाइड्रोजन वेल्डिंग, उसके आगे हम लोगों को क्या देखना है, उसके आगे रेसिस्टेंस वेल्डिंग देखना है। तो उस सब चीज़ों को हम लोग अगले लेसन में देखेंगे। इस लेसन में हम लोग यहीं तक रहते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। यदि आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे बार बार मैं आग्रह कर रहा हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को भी क्लिक कर लें, क्योंकि जब भी कोई एग्जाम्स आता है नज़दीक तो मैं उसके नोटिफिकेशन पे वीडियो बनाता हूँ कि उसमें क्या क्या पूछा जाएगा, क्या क्या सिलेबस है, कब कौन कौन लोग फॉर्म भर सकते हैं, किस एरिया से आर आर बी में किस जोन से फॉर्म भरना था, अलग अलग जोन में अलग अलग वैकेंसी थी तो कहाँ से भरना था, उसका सजेशन मैंने दिया था। और भी बहुत सारी चीज़ों पर मैंने वीडियो बनाता हूँ मैं, जैसे सिलेबस है, कौन से बुक उसमें फॉलो करना है, कौन कौन से जगह पे वीडियो बन गया है और कहाँ कहाँ वीडियो देखना ज़्यादा बेनिफिशियल है बुक पढ़ने से, क्योंकि बुक पढ़ने का ऐसे भी समय रहता नहीं है। जैसे Mechanical Engineering का मैंने क्रैश कोर्स बना रखा है और मैं सजेस्ट करता हूँ कि हर बच्चे को कि किसी भी एग्जाम में जाने से पहले Mechanical Engineering का वो क्रैश कोर्स ज़रूर से ज़रूर देखें, ठीक है। तो चलिए बिना समय गंवाए हुए यहाँ पे हम लोग ख़त्म करते हैं। अगले लेसन में हम लोग देखेंगे एटॉमिक हाइड्रोजन वेल्डिंग को, उसके बाद रेसिस्टेंस वेल्डिंग को देखेंगे। रेसिस्टेंस वेल्डिंग अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस लेसन में हम लोग इतना ही रखते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबों का। आप लोग अच्छे से तैयारी कीजिए और अपने अच्छे से नाम रोशन कीजिए, अपने माता पिता का, अपने माता पिता और अपना सपना पूरा कीजिए। Thank you very much.